तो दोस्तों अगर आप भी एक अपना वेबसाइट बनाना चाहते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री में तो दोस्तों आप लोगों ने ये वीडियो बिल्कुल सही बलेगी और दोस्तों जब भी आप यूट्यूब पर सर्च करते हैं के हाओ टू क्रियेट फ्री वेबसाइट आपको इस तरह के हजारों वीडियो मिल जाते हैं तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दावे के साथ कह सकता हूँ आप यह सारे वीडियो भी अगर देख लेते हैं तब भी जाके आप अपना एक फ्री वेबसाइट बिल्कुल भी नहीं बना सकते हैं फ्री डॉमेन के साथ और फ्री होस्टिंग के साथ अगर आप इन वीडियो को देखकर अपना एक वेबसाइट बना सकते हैं बना लेते हैं तो आएए मेरे चैनल पर आकर मुझे अंसब्सक्राइब कर दीजिए आप नहीं बना सकते मैं इसलिए कह रहा हूँ यह वीडियो म मैंने बहुत सी देखी जिनको देखकर मैंने एक भी फ्री वेबसाइट नहीं बना पाया लेकिन दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे एक अपना प्रोफेशनल वेबसाइट बना सकते हैं फ्री डॉमेन के साथ और आपको होस्टिंग भी बिल की तो दोस्तों लाजमी है कि आपको .com.net.us.in ऐसे डॉमेंस तो फ्री में बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे फिर भी अगर आपको एक वेबसाइट चाहिए अगर आप अपना वेबसाइट बनाना ही चाहते हैं तो दोस्तों आपको फ्री वेबसाइट बन जाएगा वो भी एक प्रोफेशनल वेबसाइट मैं आपको यहाँ पर बनाके दिखाऊंगा बनाना सिखाऊंगा जो कि दोस्तों बिल्कुल ही बिल्कुल फ्री होता है आपको ना कोई चीज़ पर चेस करने की ज़रौत होगी ना होस्टिंग ना डोमेन ना कुछ सारा का सारा फ्री में मैं आप आपको एक वेबसाइट बनाना सिखा दूँगा वो भी एक आपके अपने डोमेन के साथ दोस्तों काफी लोगों के पास PCL Лापτοप नहीं होता बट वेबसाइट बनाना चाहते हैं बट वो लोग समझते हैं कि PCL Lापटप के बिना वेबसाइट बनाना मुश्किल है नहीं बना सकते हैं बट आप लोग घलत हो आप फोन से भी एक professional website बना सकते हो तो चलिए वीडियो को start करते हैं विट वीडियो को start करने से पहले दोस्तों वीडियो को skip करते हुए मत देखिए प्लीज समझ नहीं आईगी और फिर नीचे comment करोगे तो प्लीज बिना तो सबसे पहले हम यहाँ पर domain को register करते हैं तो इसके लिए आपको अपना browser open करना है और एक website पर जाना है जिसका नाम है Freenom तो आपको URL में type करना होगा Freenom.com और आपको इस वाली website पर चले जाना है और जैसे ही आप इस site पर आ जाते हैं तो आपको simply sign in के anie button इस करिक करके आपको इसमें account बनाना होगा मेरा account और आकांट अलरी बना हुआ हुआ है तो मैं इसमें login कर लेता हूं आप इसमें account बनानी लीचिए Google के ने दूर सकती है तो आब मैं इसमे攻den कर लेता हुँ तो जैसा ही आप site में login कर लेते हो तो आप आप यहां पर देख सकते हैं find your new domain तो आपको यहां पर वो टाइब करना होगा जो आपको domain चाहिए for example अगर आपका कोई website है तो उसका नाम आपको मतलब जो आपको domain चाहिए वो आपको यहां पर टाइब करना होगा तो मैं यहां से कुछ भी टाइब कर लेता हूं मैं यहां पर टाइब करूंगा all information तो और मैं यहां से टाइब कर देता हूं और टाइब कर देने के बाद आपको just simply check availability पर टाइब कर देना है और जैसा ही check availability पर टाइब करते हैं तो आपको यहां पर सारे available domains मिल जाते हैं आप यहां पर देख सकते हैं .tk.ma.ga तो मैं recommend करूंगा आपको कि आप यहां से GA को select करें क्यूंकि GA जल्दी approve हो जाता है .tk.ml शायद थोड़ा time लेते हैं तो आपको यहां से GA को select करना है तो आपको यहां पर get it note दिख रहा होगा तो आपको just simply वहां पर click करना है और click करने के बाद scroll up करके वहां पर एक check out होगा आपको check out पर click कर देना है और जैसा ही आप check out करते हैं तो आप यहां पर देख सेते हैं इस तरह से आपको interference मिलेगा आपको यहां पर create पूछा जाएगा तो आपको यहां पर 12 months select करने के बाद continue कर देना है और आप जैसा ही continue करते हैं तो यहां पर आपको एक और बार आपको यहां पर confirmation पूछेगा तो आपको अपनी Gmail या फिर अपने account में एक बार फिर से login कर लेना होगा confirmation कर देना होगा और जैसा ही आप यहाँ पर continue कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक farm दिया जाएगा जिसमें आपको अपनी details देनी होगी तो आपको just simply यहाँ से पुरा फिल कर देना है आपको यहाँ पर कुछ भी लिख देना है company name यानि कि अपना site name लिख दीजिए अपना नाम लिख दीजिए zip code आपका जो भी यहाँ पर details आपसे पूछी जाएगी वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है और आप यहाँ पर सारी details फिल कर देने के बाद terms and condition को चकमक देखकर यानि के टिक देखकर आपको complete order कर देना है और जैसा ही आप यहाँ पर complete order करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं order confirmation यानि कि आपको जो domain है वो अब register हो गया है तो आपको इस page को ऐसा ही छोड़ देना है अब आपको register करनी होगी अपनी hosting तो आपको दुसरे site पर जाना होगा new tab open कर लीजे वहाँ पर आप type करे pro free host आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं link आपको description में भी मिल जाएगी profreehost.com पर आपको जाना है और जैसे ही आप इस site पर आ जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस site का interference आपको यहाँ पर दिख रहा होगा professional free hosting और जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया unlimited hosting आपको मिलेगी आप यहाँ पर देख सकते हैं unlimited disk space, unlimited bandwidth यह सारा का सारा आपको unlimited इमिटेट मिलेगा तो आपको इस साइट में भी रेजिस्टर करना है अपना अकाउंट बनाना है मेरा अकाउंट अल्रडी है तो मैं यहां से लॉग इन कर लेता हूं आप लोग को रेजिस्टर करना होगा तो आप जैसे ही register कर लेते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Please active your account तो आपको यह कह रहा है आपको अपने Gmail को verify करने को तो आप अपने Gmail account पर जाएए आपको एक mail आएगा वहाँ पर तो आपको उस mail पर click करके I mean उस link पर click करके अपने account को verify कर लेना है और उसके बाद आप जैसे ही इस account में वापिस verify होकर आ जाते हो तो आप देख सकते हो आपको यहाँ पर एक option extra मिल रहा है कि create new account तो आपको just simply create new account को click करना है जैसे ही आप click करते हैं तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं create new website तो आपको यहाँ पर अपने website का नाम देना है आपको यहाँ पर एक अपना account बनाना है तो आपको जो भी अपने website का नाम देना है वो आप दे दीजिए आप यहाँ पर जो अभी आपने domain रेजिस्टर किया था आप वो वहाँ पर लिख दीजिए admin.ga मत लगाईए जो आपने domain में लिया है वो लगाईए .ga बिल्कुल भी आप वहाँ पर ना लगाएं और website name आप enter कर देने के बाद आपको नीचे यहाँ पर select करना है और select करके azro.com को आपको यहाँ से select कर लेना है और उसके बाद आपको just simply right पर click कर देना है और जैसा ही आप यहाँ से okay कर देते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं आपका account जो है वो ready हो चुका है आपको पर click करना है और जैसा ही आप control panel पर आ जाते हैं आपको यहां पर इतने सारे options मिल जाते हैं तो आपको यहाँ पर एक option होगा park domain तो आपको वो ढूणना है और ढूणने के बाद वो park domain जब मिल जाए तो उसे आपको select कर लेना है और जैसा ही आप park domain पर click कर देते हैं तो आपको यहाँ पर इस तरह का interference मिलेगा आप यहाँ पर देख सकते हैं domain must be registered with a valid register before they can be parked तो आपको just simply यहाँ से यह copy करना है जो मैं यहाँ से copy कर रहा हूँ आप देख लीजिए आपको यह copy कर लेना है और copy कर लेने के बाद अभी जो आपने domain रजिस्टर किया था आपको domain के site पर जाना है याने के free norm पर जाना है और free norm पर जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने domain के पास एक manage domain जोगी है आपको उस पर क्लिक करना है और जैसा ही आप free manage domain पर क्लिक कर देते हैं तो आप देख सकते हैं management tool तो आपको वहाँ पर उस पर क्लिक करना है उसे आपको first name server में paste कर देना है और उसी तरह से जो आपने copy किया है वो सारे name server में paste कर दीजिए और कर देने के बाद 1,2,3,4 जो है serial voice आपको खली 1,2,3 जो number है वो आपको change कर लेना है आप screen पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक screenshot छोड़ रहा हूँ जैसा यह fill है आपको वैसे ही सारे name servers में fill कर देना है और fill कर देने के बाद आपका जो domain है आपको उसे एक बार select I mean copy कर लेना है और copy कर लेने के बाद यहाँ पर park domain में आपको वो paste कर देना है और paste कर देने के बाद add park domain पर आपको click कर देना है और जैसे ही आप add parker domain पर क्लिक कर देते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं congratulations you have now added a new domain to your control panel तो आपको just simply यहाँ पर क्लिक करके control panel पर फिर से आ जाना है और आने के बाद आपको इस बार यहाँ पर ढूणना है software close app installer एक इस तरह का option होगा वहाँ पर तो आपको उसे ढूणना है और उसे ढूणन कर उस पर क्लिक कर देना है और जैसा ही वह open हो जाता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको इतने सारे plugins याने के app installer है तो आपको just simply यहाँ से wordpress को select कर लेना है और जैसा ही आप wordpress को यहाँ से select करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से आपको page खुलेगा तो आपको just simply यहां देख सकते हैं तो अब आपको यहां पर कोई भी खलती नहीं करनी है जो मैं आपको यहां पर कहूँगा आपको वही यहां पर रखना होगा तो जो यह protocol है उसको आप HTTP ही रहने दीजिए नीचे आप आपकर यहां पर domain पर tap करके अभी आपने जो domain register किया था जो .ga है आपको वह select करना है और वह select करने के बाद आपको नीचे जो WP दिख रहा है उसे erase कर देना है हटा देना है अगर वह आप नहीं हटा होगे तो आपके site के domain के बाद slash WP जब तक ना type करें आपका site आएगा नहीं तो आपको उसे हटा देना है और हटा देने के बाद यहां पर नीचे my blog में आप अपने website का नाम लिख सकते हैं और description में आप कुछ वे लिख सकते हैं और उसके बाद और उसके बाद आपको यहां पर admin username यानिकि यह और वो कर देने के बाद आपको just simply scroll on कर देना है और करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं install आपको install पर क्लिक करना है और जैसे ही आप install पर क्लिक करते हैं तो यह जो wordpress की means wordpress जो है वो install हो रहा है कुछ ही second हो में यह install हो जाता है और जैसे ही install हो जाता है आप यहां पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यह रहा आपका साइट जो की बनके रडी हो चुका है और जो यह दूसरा URL है वह है आपके साइट का अड्मिन URL अब वह URL टाइप करके आप अपने साइट के एड्मिन चैनल में लॉग इन हो सकते हैं और वहां से आप अपने पोस्स लिख सकते हैं अपने साइट को मैनेज कर सकते हैं तो आपको यह URL याद रहे आपको याद रखना है और आपको जो पासवर्ड है वो भी आपको याद रखना है तो बस आपका साइट बनकर रडी हो चुका है त खूब अर्निंग करिए ये सब आपको आता है तो दोस्तों अच्छी बात है अगर नहीं तो नीचे कॉमेंट करिए मैं इसके भी टिटोरियल्स आपको दूँगा अगर ज्यादा लोग पूशते हैं तो तो बस उमीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप नए हो हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी कोई इंट्रेस्टिंग वीडियो आप मिस्ट ना कर दें तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया बबाई